नमस्कार वे देर्थी मित्रानों बारायुच्या वर्गामदे अपला सर्वांच सहरिश स्वागत अत्ता या बारायुच्या वर्गामदे अग्रिकल्चर सायन्स एंट टेकनोलोजी या विश्यादचा अब्धैस करेत अस्ताना आज आपन पहला टोपेक ट्रैडिशनल अब्धैस करें ट्रैडिशनल क्रॉप मनें फारं पारिक पिक एंचा मदे फीट मनें घहू , राईस मंजे भात , ग्रांट मंजे बुवे मूख , स्वय बीन और ग्राम अजह्र बरा या पिकांसा या ट्रैडिशनल क्रॉप मनें समाइश हो तो आज आपन भगना रहा है ट्र वोज सब्सकावचा सवाहे लागनी पंसवानि परइत संथय को वाँर बनलने टेकर भिली पर देंड परली वहाँ यहां पिला नेशनेचार वाँगों फीट चा करना आहे तर शुरुवा तिला आपन बोगिया बोटैनिकल नेम बोटैनिकल नेम लापन शास्त्रिय नाव मनतो अपली व्योगई नाव आसतात बागा पन शाहे मदले नाव रेकॉर्ड च नाव ही आपले खर नाव आसता ती शास्त्रिय आपन तेला मौने थोड़ प्रिटिकम जीनस आहे स्पेसीज आहे तर तुम्ही लीता ना बोटैनिकल नेम कसल है साहे तर पहले लेटर कैपिटल पर दुसर्या स्पेसीज मदलब पहले लेटर तर तर वड़ोड़ों कैपिटल बाकिच सगे लेटर स्मॉल आणि तेचा खाले रेश मारा चाहे दोन जी सकती बुनाप चाहे तर वड़ोड़ॉडस आहे तेचा बस 10 धिल्स इंद का बल दूसर्या स्पेसीज में क Marco Tritickum Gutum , Tritickum Duumaturum Stym Alum Tritickum Duumaturum Stymom Hard wheat ट्वुकत महर्पोत साहर में, हUeri, Прлив kilogram रितिकमस्टिवम बोटएंचल नेम टितिकमस्पेसीज येवड़ा जरी लहादि लेतरी पन चालो शक्त तर फैमेली भगा मंजे विशंगा कुटम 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 कुला तिला है फैमेली आहे ग्रामीनी मंजे गवतकुल गवता सरकेवादनारी जीपी नची एक फैमेली आहे जुगरखेंचि पन फैमेली आपन भगिटलेया ग्रामीनिया तोeledड जी पन फैमेली को अनतेया है ग्रामेली पैडेडी कि पन फैमेली को अनतेया है ग्रामेली उरीजिन ओर श्ञोब जे चापाती साथ आपन वापर तो तेज ओरीजिना है Northwest India, कुटा है Northwest India, आनि हार्डवीट से ओरीजिना है अब बेसिनिया, कुटा है अब बेसिनिया, ठीके? तेज अन्तर, uses of feet, तेला सापन economic importance of feet असा मनतो, feet is an important staple food, mainly consumed in the form of चापाती, feet is important staple food, staple food मनजे दोरोच चा आहरामदे आपन वापर तो मुख्य अन्ना अपन तेला मनतो, staple food, मुख्या अन्ना मनुं यचा उक्योक्या लाजातो, आपन दोरोच बर्यापेकी महराष्टेन लोग को चापाती घातात आनि मुख्या ना है चापाती, wheat grain contents starch, protein, fats, vitamin and minerals, soft wheat is used for making bread, cake, biscuits and other bakery products, soft wheat जो है है, तेचा पासुन काई-काई बनल जातो, bread बनल जातो, बिस्कुट बनो लगा निचेक थाथ केक बनोनेशाथी सॉफ़्टफीट पासीन बनो लेट बनो लेट बिस्कुट बनो लेट निकेकरी प्रोडक्ट हैसागरे सेगे воघ्म ते पसमृड हाद्विट songs सुँचा रवावद. कहला जातो मुण सांगेतलो हुट ते रवा थैयर करन्या साथ Hist GET करण साथी शेवाय तायर करन्या साथी unit when the genya मैदा सेल रहा शेल सूजी तायर क्या ली जातीये चापसुन शेवाय तायर क्याय क्यली जातीयें छित्स्ट्रा इस ज्यूज़ ईज फ्वादर चाराम उन जातो उची काई कडबा रहतो तेयाचा चारा मुप्यों क्याला जातो आनि मल्चिंग साथी मल्चिंग मन्जे एनी मट्रेल इस युदर पार कॉरिंग दस वाईल अच्छा दन तैयर कान्या साथी कियाला जातो तेला कामला तो मल्चिंग विट हाज गुड ब्रेड मेकिंग क्वालिटी द्यू टू गुलेटीन कंटेन ब्रेड बनोला जातो ब्रेड मदे गुलेटीन आहे और या गुलेटीन मुळस तेयाचा गुड मेकिंग क्वालिटी ब्रेड तैयार कान्या साथी तेज अव्यों क्याला जातो बाकिची दान्य सबस्कूर भागा आपंजोरी आए तया च नोगे गुलीटीन कंटेन ना सवे चाहिए ना है लिएवे लग्षा ताल मतवाच मोटेस्टाइब ना यह सटार्ट प्रोटीन आए फैर्स आए विटैमिना है ब्रेट्ट विच्कूड तयरक लेए बिस्कूर्स रावा सूजी यान सेवया तयार केले जाताल फ़ॉडर परपसाथी मल्चिंग परपसाथी याचा उप्योग केला तोनी यह जामादे गुलिटीन आहे आता, स्वाइल, मत वाचा मुद्धा पन स्वाइल भगना रहे स्वाइल या पिका साथी कोंते प्रकाची जमीन लागते जमीनी चे वोई शिष्ट काया तर भोगया फिट कैन बी कल्टिवेटेड फ्रोम लाइट स्वाइल टु हेवी गले स्वाइल बीकारा जमीनी चे प्रकार किंते प्रकारा मदे वीट स्वाइ प्रकारा practice यादब लाइट लाइट माजे हलकी जमीन थे भारी जमीन गले माती येचा मदे जवाँचा प्रकारा ज्慶ा प्रकाराAd एट Soil should be fertile and well-drained जमीन ही सुपी का सावी निच्रा होनार या सावी इच्छुट बया हैव गुड वाटरवल्डिक कापासिटी पानी दुरुन ठेवनेची चम्ततेजी का सावी सांगलिया सावी दे रेंफेड क्रॉप इन महाराष्टा इस ग्रोन अन हेवी स्वाईल और रेंफेड क्रॉप मेंस जे कापसा अन धी पिकारुआ होना proportion पाऊसावर्ति घुह गेळा जाथथो तो हैवी स्वाईल मादे चांगले प्रकार ईंटो भाः जमी जमीन मादे चांगल्या प्रकार्य ऐतों काड़ी चांगली जमीन कितिया आहे 5.5 ती 1.5 रमें पी एच्अागय होतीय चांग्ले होतीय चांगले होतीय है और म्याझ्छ स्वाइट ही आध Anast right it is a temperate crop ये कोंथे प्रकारा मदे याना रहा है temperate, ठंडवार्थावर्णा मदे याना रहा है it requires cool, dry and clear weather येचा साथी ठंडवार्थावर्ण लागत कोरडवार्थावर्ण लागत and clear वार्थावर्ण लागत optimum temperature range is 7 to 21 degree Celsius तप मान किते लागत 7 to 21 degree Celsius 27 degree Celsius पिकाचा वाड़ी साथी तप मान आवोशका है cool and dry clear वार्थावर्ण लागत आवरेच अन्यूल रेंफ़ावर्ण लागत is about 750 to 1,600 mm 715 to 186 mm येवडा मोट्य प्रमान काया रागत पाउस येवडा आवरेच रेंफ़ावर्ण लागत पाउस अजर पढ़ ला तर त्या ठीकानी पिच अंगल्या प्रकारे ग्रू होता हाई हुमिडिटी विद क्लावडी वेदर इस हारभ पूल हाई हुमिडिटी मेज आधरता जासता सेल त्या ठीकानी पिच अंगल्या प्रकारी यूश कर नाई टेम्परेट क्रॉप आहे क्लावडी महातवाच मुद्धी टेम्परेट क्रॉप कूल अन ड्राइ क्लावड टेम्परेचर रेंग्स 7-21 डिग्री सेल्सियस स्वाहिल निक्लामिट नंतर आपनेक्स्ट मोद्धा पग्या प्रिपरेटरी टिलेज टिलेज ऑपरेचन जुनसक्ता त्या जदिछ आ्या अना ओधर फ्रॉडव सेल्श यूउप या उन म्ले धात्व ह। गिव न ब्लॉइंग, एक वे नांगर नी करा, ख्रस्ट द ख्लॉड विद धे रहल पॉप नौर्वेजियन हैरो, जे काई ख्लॉड साई धेकला एते धेकला फुडून गया, हैरोचा साहियान, नौर्वेजियन हैरो, आहे ते चा साहियान, कलेक्ट द स्टबल्स अएन पाला पाचोला असेल्टर तो गोला करानी जालूंटाका गिव 2-3 क्रोस्वाइस हैरोइंग दोन तेन तीन वया कुलवाचा पाला जया मंझे आडवर्तिलव क्रोस्वाइस हैरोइंग अपन करूंग्या पर रेंफेड क्रॉप वन डिपलॉइंग इस गिवन रेंफेड क्रोप साथी जिराइती जर अपन गहु करना रासेल्टर तीन वर्षात्पून एक्वेयास नांगरनी करा कारंका जयमनी मदली ओल्टी कुन्ठ होन्या साथ्ट अपन तीन वर्षात्पून एक्वेयास नांगरनी करना फाइदयाच ठर्त अप्टर सोईं शाराज और फ्लैट बेड्स आर प्रिपेर्ड विद ध्यल्प अपसारा यंत। आपन साराटी सोड़तो, शाराटी सोड़ाईच अनि त्या पर देतेन गवु पेरुण गहाचा. शोयंग साराजी अंतर किंवा फ्लाट बड कोरुणा पन पेर्णी कुरू सबतो हे जाल प्रिप्रेटरी टिलेज, प्रिप्रेटरी टिलेज मदे टिलेज ओपरेशन इस कर्द आओट before showing of the crop is called as प्रिपरेटरी टिलेज पेर्णी पुर्वी जमीनी ची माशागत कोरतो त्यला प्रिपरेटरी टिलेजास मंठल जातो next, sowing season and time sowing season and time, पेर्णी कदी कराईची तेची वह कुंती बगा रभी season रभी season मंजी हिवाला, time है October to November October, November या दोन माइन्या मदे पेर्णी केली तरी चालेल actual time है last week of October to first week of November October चा end माइन्या चा क्यों हा? November चा पहला आट पेर्णी साथी चालतो रभी season आई, sowing time and season कोनता है, रभी season sowing direction, object लाग प्रेश्न विचारला जातो why heat is showing in not-sout direction because showing of heat should be done in not-sout direction उत्तर्दक्षिन, क्यों, डख्षिन उत्तर से पेरला जाता, का पेरला जाता तर to get a maximum interaction of sunlight जास्ती-सsin माइस्त सूर्य प्रकाषण, आपन जर उत्तर दक्षिन पेरला उत्तर जास्ती-स प्रमानात कांसरा पनल्या अपल्या बूता अपलाला त्याननतर methods of showing, पेर्णी करनेया साथी गवामाधी कोन पंत्या पद दती वापड लेता थाता Broadcasting और Secondire drilling Broadcasting मंझे कापन गेतो गवाँ पाटी मदे आनि फेकतो जो मेंड़ी वर्त त्यला Broadcasting आस माणड़ीलो दाता Drilling मंझे पेर्णी अंत्राचा सायान पेर्णी करना पाउसा वर्त आउलमबुन ना रहता तर तेला इरिगेटेड क्रोप मन्ता तेची खोली तीन ते 5 सेंटीमेटर आंतर वरते ठ्यावाई चाहे और इरेंफेड क्रोप जिराई ती पाउसा वरते आउलमबुन गोव के लासे तर आट ते 10 सेंटीमेटर खोल गवासा वा खोली अगर्या वर्त आट बटकिया मतलझान ते अन्तर नेक्स्ट जीड़ेटे आएंट सपेसिंग तरेट वन्जे टरी बियान पेरने साथी किती लागत तर बगा शिडरेट आहे डर्फ वर्त चंबर ते 125 केजी पर हेक्टर हेक्टर हेक्टरी चंबर ते 125 केजी बियान लागता बोल्ड सीडेड वाराइटी वाराइटी साथी बगा किती लागता 1.25 ते 1.25 kg पर हेक्टर हेक्टर हेक्टरी आहे बोल्ड सीडेट वाराटी साथी और रेंपेट क्रॉप ज़र आपन के नार पाउसावर ते अलुम मुझे नारा सेल्टर 55 ते 80 kg पर हेक्टर येवड़ बियान लागतर ते अनमतर स्पेसिंग किते अन्तरावर ते पेरल पाई जे बगा इरिगेटेड क्रॉप आसेल्टर 22.5 cm और रेंपेट क्रॉप आसेल्टर 30 cm अथा येचा मधे डिस्टन्स देताना 2 ओळी मदल दिस्टन्स दिले 2 पीका मदल दिलील नाही इरिगेटेड क्रॉप आसेल्टर 22.5 cm और रेंपेड क्रॉप आसेल्टर 30 cm और रेंपेड क्रॉप आसेल्टर 2 ओळी मदल दिले अन्तर अपलेला ठेवाई जे बिट्विन टू रोल्स हे डिस्टन्स पाई जे त्यान अन्तर सीट ट्रीट्मेंट बगा सीट आर सीट्रीट्मेंट माज बीज प्रक्या, पेरनी पुर्वि आपंते जा पू कोण त्या बीज प्रक्या करतो रोग यह उना एइद कीड यह उना एद मनन तलापन सीट्रीट्मेंट मनन तो भागा सीड आ ड्राइड इन सन हीट पॉर्ट टू डेज तु कंट्रोल अ लूसमर्ट लूसमर्ट एवुने लूसमर्ट हा गवहवर्च रोग आहे तो एवुने आसे वाटता सेल तर पेरनी पुर्वी ते बियान वालवाईच उना मदे दोन दिवस आने जर पेरनी केली तर लूसमर एड नाही त्याला सन हीट ट्रिक्मेंट असा मंदल जाता दुर्स दुरी ट्रिक्मेंट आहे सीड आलसो ट्रिक्टेड विट वैक्स 1-1.25 ग्राम परकी जॉप सीड तु कंट्रोल अ लूसमर्ट जर बियान अला अपन पेरनी पुर्वी विट्य वैक्स लावुल कसल लाव शीड आलसो ट्रिक्टेड विट आर्ग्नमॉर्केल पंगिसायड लाइक थायरम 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 चीटर ट्रिक्मेंट के लिए 2-3 ग्राम एका किलो बियाना अला तर फ्लैक्समर्ट नावाचा डिसीज येट नाई हे डिसीज कायात आपन पुड़ बागनार आहे फ्लैक्समर्ट यतनाई थायरमची ट्रीटमेंट की लियास्ता विटेवेक्ची ट्रीटमेंट की लियास्ता लूसमर्ट यतनाई शनी ट्रीटमेंट की लियास्ता लूसमर्ट डिसीज एप नाई सीट्रेटमेंट अतीशे महतवाचे लग्षाठ ठेवा चानंतर मैन्योर्स और फिर्टिलाइजर मैन्योर्स मंजे सेंदरी खतर आणी फिर्टिलाइजर मंजे रासानी खतर किती देची तया पिकाल पिकाची वाड़ सांगले होने असाथी आपन यह देतो बगा मैन्योर्स पाहिलांदा वेल डिकामपोदर या प्वायम और कमपोस्ट इस आड़ेट अड़ेट अप 10-15 तन्स पर हेक्टर अड़ेट ताइम आप लैंड प्रिपरेशन केमिकल फेटलाइजर रासा निक खत बगा रेंफेड फीट पाउसोर त्या उलूम्बनास नेला गवू त्याचा साथी फेटलाइजर डोसा है 50 केजी नाइटरोजन 25 केजी फोस्फरस 25 केजी पोट्याश केजी पर हेक्टर हेक्टरी डोस है 15 केजी नत्रद्या 25 केजी स्पुरद्या 25 केजी पालाश द्या हेक्टरी अड़ेटल वीट साथी 120 केजी नाइटरोजन 60 केजी फोस्फरस 60 केजी पोट्याश पर हेक्टर 21 kg नत्र द्या, 60 kg स्पुरत द्या, 60 kg पालास द्या, पर एक्टरी हाँ डोस द्या अता हाँ डोस अलोट्मेंट कसा करा चाहे, डोस कसा टाका चाहे बगा यह चा मदला, इरिगेटर क्रोप साथी, हाप डोस अर्दा नाइट्रोजन सा मझे, 21 मदला, 60 kg नाइट्रोजन, पूर्न फॉस्परस मझे, 60 kg फॉस्परस, 60 kg पोटेश, हाँ जे मिन तैर करना चाहे बेला ध्या वाइल रिमेनिंग हाप डोस अप नाइट्रोजन इज अपलाएड वन मन्थ अप्टर, सुइंगा रहे लिला नाइट्रोजन, 60 kg तो 1 महीन अं तर, नम निम्मा नाइट्रोजन, लैंड प्रेपरेशन चावेला, निम्मा नाइट्रोजन, एक महीन अं तर, ध्या मझे, पीक जवव जवव पास्तिस साहवया पानी आवश कस्त या पिकाला अंडर इरिगेटेड कंडिशन ला आपन जर बागायती पत देतीन गोह केला सेल फर्स्ट प्री सोइंग इरिगेशन इस गिवन फर बेटर जर्मिनेशन उगोनी पुर्व आपने जर एक पानी दिल तर ते सागयात महत्वा चास्त प्री सोइंग इरिगेशन पिक उगोने न्या साथी remaining irrigation are given at critical growth stages आणि राहिलेएले पानी ये पाससावे आपने पानी या दीन गरजेचा है ते आमादल्य critical growth stages पिकचे वाड़ी चावच्ता है critical growth stages ज़र चलादल या करतिफाल torn ago जयद दील या जर चला अपला उत्पधन चांगल आणि ग्रेंट फिलिंग स्टेज मंझे गवु भरतो गवा मदे दाने तैयर होता त्ती स्टेज या स्टेज ला जर पाणि आपन दिल तर उट पादन अपला चांग लेते तेला काया मदले तर ग्रिटिकल ग्रोध स्टेज आणि इरिगेटर कंडिशन ला पास्ते सावेल स्टेज आं अंतर इंटर कल्टिवेशन इंटर कल््टिवेशन मांझे अंतर मसागत पिक उगून आल आंतर जी काई काम करतो तेला आपन काया मद तो भीपर स्टेज अपनजि काम करतो तेला इंटर कल्टिवेशन मान ताथ dellage operation is carried out after sowing of the crop is called as intercultivation प्रिप्रेटरी टिलेज आुगाल व मतला फरक लाक्षा दालाग वगा व्यपiego होईग फाओग टो हॉयग आुगाल Oliver साथी पेरेट और खावा के वितिराने साथी ऑपरेशन कीली जाता है हर्भीसाइड लाइट बेंट्याजून इस अल्सो एफेक्टिव टू करें आनी विडचे जर कंट्रोल कराई सेंदर बेंट्याजून हे इफेक्टिव आहे अधा या पिकाचा वारायटीज बगा कुन-कुन ते आहेद वारायटीज कल्यान सोना सिहोर सोना लिका यच्छडी 21 एकुन वद मालवी का लोकवन सर्बत्ती सोना रा यण डैश एकुन साथ या महतवाचा वारायटीज अब लेकडवाँ पर्ला दाना रा यच्छली 21 एकुन वद मालवी का लोकवन सर्बत्ती सोना रा यण डैश एकुन साथ यहां महतवाँ छा वराएटीज आहिड तैनंतर next harvesting and yield. harvesting मनझे पिकांची कढडनी कदी केली जाते Hog food are actually when they use aetzen और ये अइछामाद लीफ्तना memang during these प्रोसीजर काडनी कशी केली जाती पगा फिट क्रॉप इस रेडी फोर हार्वेस्टिंग अफटर 4-4.5 मंस अफटर स्वेंग प्यरल्यान अंतर ही पीक 4-4 माहिने आमदे काडनी लेता पिकाचा काला वोदी किते आए किती माहिनाचा पिका आहे त्या वरत्या अउलूंबुर आहे क्रॉप इस हर्वेस्टेड फेन ग्रेनी फुली डेवलप्र विट 18-25 परसेंट मॉइचर और स्ट्रॉप बिकम्स अड्राइब पकवती चा खुणा मदे महतवाचा आहे मॉइचर कंटेंट 18-22 परन्द गियल पाईजे ओला वा थे आतला अन्स्ट्रा जी काड़े आ हे ती वाललेली पाईजे अर्वेस्टिंग इस दन आता काड़नी काशी केली जाते बागा अर्वेस्टिंग इस दन बाय कुटिंग दन प्लांड प्लांड प्लोस तो दी ग्रांड लेवल विद सिकले आता अन्साया दिम्टे नाखा वालले最फ पिकम्स अड्राइब त्रच्ण ओना मदे 2,3 तीन देगी तौन तो ऐवराट ठ्था वाए जा जा थे त्रच्टिंग इस दन बाया यूजिंग अमेकानिकल च्रच्टर क्यों आता काडनी कार्णेया साथी जाते को परमानाथ मशन्नेरी सी से उप्योग एक्चुली बह गायचा है एल्ड माज़ उत्पाधन हेक्टर कीती उत्पाधन में इथे?. रेण्फेट क्रोप साथ prima थे नौ कुस्ट पर हेक्टर काली हित्पाधन. मेर्तर कुपंत है क्यों कुफंत है किवा सुषाने एक क्यों किल शंबर की उनान्ते इरिगेटर् क्रॉप साथे 25 तो 40 कुफंत है exactly 25 construction पर हेक्टर इल्डबगा रेनफेड क्रॉप साथे आये 69 कुंटल per हेक्टर इरिगेटर क्रॉप साथे है 25 to 40 कुंटल पर हेक्टर आपने मैक्सिकन वराटी साथे है 40 to 50 कुंटल पर हेक्टर लक्साताला अपना सुर्वाती पस्षन येचा काय काय बगिटला बोट्यानिकल नेम बगितला ट्रिटिकम स्पेसीज आहे फैमेली बगितली ग्रामी नी ओरिजिन बगितला नौर्थ विस्ट इंडिया आहे यो हार्डवीट से अबेसिनी आहे ठीक है तर अंतर आपर नेक्स्ट मुद्धा पुगिया पेस्ट ओफ फीट और डिसीज ओफ फी पेस्ट मंझे कीड और डिसीज मंझे रोग येचा वरती एनारे महत्वाचे रोग आहे येलो और स्ट्रीप रस्ट येलो और स्ट्रीप रस्ट रस्ट मंझे तांबेरा ब्लाक स्टेम रस्ट तीन रस्ट चे प्रकाराए येलो और स्ट्रीप रस्ट ब्लाक और स्टेम रस् पेस्ट कुणते हैं पाइट मंझे पांटा बूंगया काय करता त्या मुला कुर्टड़ूं खाता आणि पिकाचा डेमेज होतो अल्टरिंग पाउडरा पंते चावर्ती यूज करतो कट वर्म साहे स्टेम बुरू है राट काय करता राट काड आते खाउंट आकता मुट्या प्रमाद नुक्सान करता गावाँचा मुट्य जासाथे जिंग फॉस्पाइड अपन यूज करता तर बोगया एक एक डिसी जानी पेस्ट महत वाचे कट वर्म पिच्चर मदे तुम्हाला दिस्टेट कट वर्म कशा है नेचर अप डैमेज कैतरफिलर्स कट द प्लांट्स फिड ओन देम दूरिंग नाइट हावर्स कैतरफिलर्स या अवस्ते मदे ते काय करता तर जहाड़त कुरता रत आनी कट करता जहाड मोट्या प्रमान गवाच आनी ते खात है संध्याका जवेला मोट्या प्रमान नुक्सान करता आनी एच्चर साथी कल्ट्रोन कराईचा सेथ फाइव परसें अल्ट्रिंपावडर आट द रेट आप 125 केजी परेक्टर पास्तक क्या अल्ट्रिंपावडर 25 केलो परेक्टर लाजर वापर ले परेक्टर आंसे एपक्ट्रोल नुक्सान खर्नावर आएच नेच्च्व डैयमेज लार्वा लार्वा मेंजी आहिया अवस्तला बोर इन्टुदा अवस्तला पूर मांजी खोड़ाला और पाड़त आनि ने युदुदा प्रमाट प्रमाट शाल नुक्सान है निच्वर सेंट्रल शूट लोकली नोन अज देड हर्ट आतला सागला मैटर खात अनि जाना रस वाईनेले डायमेज करत मोट्या प्रमानात जाड़ वालून जात हा स्टेम बोर राइक खोड़ाला होल पाड़ना आतला मैटर खाना तला डेड हर्ट आपन मनतो कंट्रोल मेजर कलेक्ट अशीजर जाहड़ दीस लीतर गोला करन दिस्ट्रा कुरणटा का श्प्रेक पनोल पोस आप्राइक शावर थी इपेक्ट्यू आहस्तेम बोर राइक थी टानंतर महत्वा चेडिस बागा एच आमादले येलो और स्ट्रीप रस्ट रस्ट मज़े ताम बेरा ताम ब्राउन क सबस्क्राइवा और चाहे ना पाना वरती दिसता योलो कलर चे पट्ट्या पैलान स्पॉट अपला पगाय में ता यानन्तर या पौंत्या कलर चो था ब्लाक कलर चा या अपन बगिट लेला है बराच वेला यलो और स्टीप रस्ट अपन त्यला मंतो control measure all kind of rust can be controlled by grow resistant variety grow disease resistant variety तो आपन रस्ट से कंट्रोल कराया साथ है गुरु रजिस्टेंट रो गाला बढ़ीन पढ़ना रहा वाराइटी लावा सापन बंतो है त्यानंतर पूर्चा प्रकारा है black or stem rust इचा मधे रस्ट मधे reddish brown spots symptoms बगा reddish brown spot appear on leuke remained lighter on spotter black लाल कलर छे ट drawer पाना अ और ति बैगारमेघ तर HE रस्ट इने चावरतечение कोंट्रोल आहे ग्रो रजिस्टन्ट वाराइटी रोग आला बढ़ी न पढ़नारी वाराइटी लावा त्याना तर लूसमठ अपन बगित लेले होता लूसमठ मंजे काया तर सिम्टम्स भगा ग्रेन इज रिप्लेसर बाये ब्लैक पाउडरी मास ओ फंगल स्पोर ग्रेन धा पाउडरी काय बूर्षी त्या हिजा मादे होता यान पंगल डिसीज है पंगल मुड़ेनारा रोग है यह वर्ती कंट्रोल मेजर आपन बगितलो हुता शन ही ट्रिक्मेंट कारा सुरिया मादे सुरिया प्रकर्स पेरनी पुर्विस प्रकर्स प्रकाशा मादे दोंते तिन वस बियान वालवान अंतर पेरनी कारा आनी सी ट्रिक्मेंट आपन बगितलो हुती है त्यान अंतर आपन सी ट्रिक्मेंट विद बेंडलेट फंगी साइडना आपन की लित करी पन लूसमर्ट सापलेला इफेक्टिवली कंट्रोल मेज शोत हा पंगल डिसीज है यह तर महत बाचे लिसीज आपन बगितले यहनारे रोग और खिडिन सा अब्यास बगितला फीट से डीटेल कल्टिवेशन आच्छा लेक्चर मदे आपन बगितलेला है त्यामदे आज आपन सुर्वातीला काय बगितले बोटैनिकल नेम बगितले ट्रिकम स्पेसिज यहोडली हिलतर पन चालेल फैमिली आहे ग्रामी निव ओरिजिन साब्ट विस्ट नौर्ट वेस्ट इंडिया ने हाडवीट चाहे अब्यसिमिया त्यान अंतर मुलान आपन एकोनमिक इंपोर्टन्स बगितले त्यों यूजेस बगितले यहामदे स्टैपल फूडाय मात वाच्छ स्टार् बऑच्छ मंदे बगितले त्यान अंतर स्टैपल बूतल खृटन्स लिए श्ल्यच स्टैपल अपन बगितले वाच्छ आमे इंडि भी सिस्जन क्लाप ठरेक्ट कॉल अं धुराय क्लामेट त्यान अं त त्यान ए खिपाते निच तीलेश इच बगितले नां यानान थिका स जानंतर, seed treatment येचा बगिटलिया, पंसन, heat treatment बगिटलिया, wetavax treatment बगिटलिया, महत्वा चा येचा seed treatment अपन बगिटलिया, spacing बगिटल रेनपेट साथी 22.5 cm ए इरिगेट साथी 30 cm त्यानंतर, manure बगिटला 10-15 cm ए पोयम पर एक्टर, fertilizer चा डोस बगिटला, इरिगेटेट साथी 21 kg, nitrogen 60 kg, phosphorus 60 kg, potassium 50 kg, potassium 50 kg, potassium 50 kg अपन बगिटला त्यानंतर, इंटर कल्टिवेशन बगिटला अंतर माशा अगाते एक वया, दोन वया बहांगल ने, एक वया कोल अपन आपन करतो है त्यानंतर, हर्वेस्टिंग, पीकाची काड़नी कशी करायाची, पीकादी काड़ायाची, मैचुर्टी साइन बगिटला अटरा ते 22.5 cm माविचर कंटेंटा सावा, इट कट क्लोस तो तो ग्राउंड लेवल, तैन टाइड इन बंडल्स, टाइड इन शन फर वन तो तू देज, अन थ्रशिंग कशान करनारा अपन थ्रशिंग मशीन करू शकतो, कि वाँ हर्वेस्टों नसुदा अपन वापर करू शकतो, त्यान या महतवाच आपन वाराइटी बगीटले, त्यान अनंतर पेस्ट बगीटले और डिसीज बगीटले, लक्षाताल मुलानो, आज आपन आचा लेक्चर मदे, फीट क्रॉप चो डीटेल कल्टिवेशन बगीटल, आस एक एक क्रॉप चो डीटेल कल्टिवेशन आपन बगना साथी वीडियो तुम्ही वस्तित बगा, आईका पुन पुनना, मंजे त्यातला काईश आंका, काईश ब्रशना स्तिलतर तुम्ही परत मला लेक्चर ला विचारू शक्ता, आचा लेक्चर ला पन याठीकानी थांब्या, धन्यवाद